हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एज्यूकेसनल चैनल में आपका स्वागत है, आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, ऐसी लोग वन फिप्टी टैबलेट्स के बारे में तो हम सिखेंगे ये म अज की वेला स्टेडी में फार्मरोक्स यूटूब चैनल में वू बारे में वो भी काफी अफ़र्डिबल प्राइस में एक साल तक तो study material test series and video lectures के लिए डाउनलोड करें आफ फार्मरोग्स Android user Android app डाउनलोड करें iPhone user app store से लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो अब समझते हैं Acelok 150 टाबलेट्स के बारे में तो यह ऐसे class का medication है कि जिनको हम कहते हैं H2 blockers कि histamine H2 receptor antagonist जो medication है यही class का यह medication है Acelok 150 और इसके अंदर जो salt content हम देखें कि salt composition क्या है तो वो है ranitidin कि ranitidin के जो tablet है इसके अंदर 150 mg की strength में available है और यह Acelok 150 जो है उसका brand name है कि जिसके manufacture हम देखें तो वो है cadilla pharmaceutical और यह medications basically क्या करती है जो stomach acid जो हमारा होता है उसको reduce करने का काम करती है body के अंदर कि जब ऐसी कोई बिमारिया होती है कि जिसके अंदर जो stomach acid increase होता है या फिर कुछ ऐसे medications होते है वो लेने के बाद कई बार stomach acid increase होता है तो यह medication वो सभी conditions के अंदर जो है वो use की जाती है कि जो हम आगे detail में सिखने वाले है तो cadilla pharmaceuticals के बारे में हम जाने तो यह Indian multinational pharmaceutical company है कि जिसका headquarters हम देखे तो अहमदाबाद गुजरात के अंदर है और वो 1951 में उसको जो है वो founded किया गया था उसके जो chairman हम देखे and managing director तो वो है dr. Rajiv Gandhi और जो founder हम देखे तो वो है इंद्रवदन अंबालाल मोदी और इसका headquarters है अहमदाबाद गुजरात के अंदर तो यह Indian multinational pharmaceutical group है और main जो है वो उसका headquarters हमदाबाद में तो यह सबाब जो है वो important information रहे गया आपके लिए कि उसके chairman and MD के information founders कौन है और कब जो है उसको सरुआत किया गया था तो what are H2 blockers अब आपके माइड में यह सवाल जरूर होना चाहिए कि H2 blockers का मतलब क्या होता है तो H2 मतलब की histamine के H2 receptor और इनको block करने वाली दवाई या मतलब की antagonist drugs कि जिसको हम कहते है H2 blockers drug और यह medication specially क्या करती है जो histamine की जो receptor जो होते है और उसमें भी जो H2 receptor होते है histamine की की जो parietal cell में होते है stomach के अंदर तो इनकी effect को block करके अपनी pharmacological action देते है और यह class के जो अलग-अलग दुसरे हम medication देखे तो वो एक famotidine है, semitidine है, nizatidine है और यह ranitidine के जो आज हम सिख रहे है aciloc 150 तो यह medications के पीछे आपने कुछ एक common देखा होगा तो वो लगता है tidine, t-i-d-i-n-e यह जो है वो सभी common है H2 blockers के अंदर तो H2 blockers में t-i-d-i-n जो common रहता है कि famotidine रहती है, semitidine, ranitidine and nizatidine तो उसी में से आज हम detail study कर रहे है aciloc 150 के बारे में तो H2 receptor क्या है वो अब आप समझे तो H2 receptor पहले तो होते कहाँ पे है, उनका location क्या है तो यह होते है stomach के अंदर और stomach में भी यह जो उसके parietal cell होते है वहाँ पे आप देखो यह histamine receptor जो है वहाँ पे present है और यह histamine receptor जो पूरा एक pathway तयार होता है उसमें help करते कि यह देखो यहाँ पे histamine और यह एक पूरा आपको pathway दिखाए देगा कि यह pathway के through last में जो है वो gastric acid जो है वो produce होता है और वो हमारे stomach के अंदर जो है वो release होता है तो यह parietal cell क्या करते है stomach acid को हमारे stomach के अंदर release करने का काम करते है और उसमें यह H2 receptor का involvement यह location पे है कि जब यह H2 receptor यहाँ पे proper मौजुद होते है और उनकी effect के कारण यह पूरा pathway complete होता है और यह pathway जब complete होगा तो gastric acid जो है वो produce होता है और वो फिर stomach के अंदर secret होता है तो इनका काफी important role है stomach acid के production में और उनके secretion में और यह stomach acid आगे जाके हमारे GI tract के अंदर जो हमारा stomach है वहाँ पे digestion वगेरा में help करता है कि जिसका main important है digestion की जो भी हम कुछ खाना काते है वो अच्छे से उसका digestion हो जाता है पाचन होता है तो पाचन की जो क्रिया होती है उसमें यह stomach acid का role है और वो stomach acid के secretion में role रहते है यह H2 receptor का बट अब आप condition समझे के कुछ ऐसे विमारिया होती है या फिर कुछ ऐसे medications होती है कि वो लेने के बाद यह acid excessive secret होता है कि जो normal secret होता है जिन लोगों को तो उनको कोई medication लेनी की ज़रूरत नहीं रहती बट यह gastric acid की amount समझो की बढ़ती जाती है increase होती जाती है तो वो जो है वो अलग-अलग problems करता है जैसे की digestive problems होते है और digestive problem में एक problem होता है GED का कि जिसको हम gastroesophagal reflex disease कहते है acid reflex होना मतलब की यहाँ पर समझो कि यहाँ तक थोड़ा normal acid हो कि यहाँ पर जो है वो normal line है stomach acid के production नहीं बट यह देखो यह acid जो है वो यहाँ पर तक है तो इसको हम कहेंगे कि काफी high amount में यहाँ पर acid है अब और उसका level बढ़ेगा तो क्या होगा कि यह उपर की और जो है वो reflex होगा इसूफेगस की और कि जिसके करण GARD होता है या फिर आप कोई ऐसी position में सोते है तो भी यह acid जो है वो उपर की और जो है चड़ता है तो जिसको हम कहते है acid reflux तो उस वक कि जब acid बहुत ज्यादा है तो उसी के कारण वो reflex होता है hyper acidity जिसे condition है पैप्टी कलसर की condition है acidity या वगेरा problem कि जिसके अंदर यह acid के मातरा जो है वो आपकी body के अंदर बढ़ती है main conclusion यही है कि acid जब बढ़ता है तो वो acid को काम करने के लिए यह medication basically जो हम use करते है तो एसी लोग 150 का main basic use यह है because यह ranitidin उसके अंदर है और ranitidin जो है वो H2 receptor blocker के तोर पे काम करता है तो यह medication जो excessive stomach acid का जो production होता है उसको treat करने के लिए और साथो साथ उसको prevent करने के लिए भी use के जाते है because आपने कई बार देखा है कि बहुत सारे medications के साथ combination में यह tablets भी दिये जाते है तो उसके पेछी reason यह होता है कि वो जो आप medication ले रहे है कोई तो उसके करन कई बार stomach acid जो है वो ज्यादा produce होता है तो उस वक्त आपको acidity related problem ना हो इसलिए यह tablets जो है वो prescribe किया जाता है कि acidity के problem को solve करने के लिए GARD के problem को solve करने के लिए practical surdesis के जिसको हम कहते है PUD तो PUD के इलाज में भी यह medication यूज की जाती है अगर किसी को indigestion जैसे condition है dyspepsia जैसे condition की जिसको हम कहते है upset रहना stomach तो यह सभी condition को treat करने के लिए यह tablet यूज किया जाते है especially जिनको acidity का problem होता है कि acid जो है वो बहुत ज्यादा बनता है उनकी body के अंदर तो उसको फिर से normal करने के लिए ऐसी लोग के जो यह tablet है वो prescribe किये जाते है अब समझते है उसके mechanism of infection के किस section से यह medication तो यह क्या करता है H2 receptor जो है उसको block करता है कि यह tablet का समझो कि हम dose देखे simply तो यह medication जो है वो patient दिन में ज्यादा से ज्यादा दो बार जो हो ले सकता है कि एक morning में ले सकते है आप फिर night में तो दिन में दो बार और at least 8 से लेकर 12 गंटे का जो है टाइम इंटरोल पे यह medication जो है वो use कर सकते है अगर समझो कि यह medication का जब आप एक dose लेते है 150 mg तो फिर यह medication क्या करती है यह जो histamine के जो जो receptor है उसकी effect को block कर देता है अब यहाँ पे histamine नहीं होगा तो आगे यह pathway जो है वो possible नहीं होगा और यह pathway जब रूख जाता है तो gastric acid का जो production है वो होने लगता है कम कि जितने जितने यह H2 receptor बंद होते जाते हैं उतना आगे जाके जो है वो gastric acid का production जो है क्या हो जाएगा कम होता जाएगा कि जिससे आप यह medication लेने के बाद ऐसा फिल करेगे कि acidity जो है वो आपकी reduce हो रहे है excessive acid जो produce होता था वो काफी कम हो जाएगा तो ज्यादा से ज्यादा दिन में दो tablet ही लेनी चाहिए और वो भी at least 8 से लेकर 12 गंटे के time interval पर अब उसके side effects समझते हैं तो side effects के कारण constipation जो हो हो सकता है कि यह medication जो है वो आपको constipation करवा सकती है curves हो सकता है आपको यह लेने के बाद कुछ cases के अंदर diarrhea देखने को मिलता है मतलब कि यह alternative condition है कि कुछ लोगों को उससे constipation हो जाता है कुछ लोगों को diarrhea जिसा feel होता है फिर difficulty in sleeping कि रात को मतलब कि सोने में आपको difficulty हो late night तक आपको नीद ना ऐसे condition कई बार हो सकती है dry mouth कि आपका हो सकता है तो यसे problem के कारण dry mouth जैसा feel करते है आप oral cavity के अंदर skin जो है वा कई बार dry हो सकती है कि आप जो आप feels करो तो आपकी जो body की जो skin है आपको ऐसे लगे कि dry हो रही है तो कुछ ऐसे side effects develop होते है इसके कारण फिर headache जैसा feel करते है कुछ लोग कि जिनको सरदर जैसा जो है वो feel होता है ringing in the ears कि अगर ये medications आप लंबे समय तक लेते हैं तो कुछ cases के अंदर ये condition जो है वो देखे कि जाती है कि कान के अंदर कोई ring बज रही है ऐसा आपको जो है वो feel होता है कि जिसको ringing in the ears कहा जाता है और कुछ cases के अंदर runny nose कि nose में से जो है वो पानी आना या फिर जिसे सरदी जुकाम होता है और उस वक runny nose होता है ऐसे condition कई बार feel होती है अब उसके contraindications और warnings के बारे में समझे तो pregnancy में उसको use करे या ना करे तो यहाँ पर आप देखो कि pregnancy category भी है यह medication की safe है बट अगर आपको H2 blockers medications की hypersensitivity के अगर आप tidin वाले कोई भी medications यूज़ करते हैं कि ranitidin है, simitidin nizatidin या फिर famotidin तो ऐसी लोग 150 में हमने जाना कि ranitidin है और अगर आपको यह H2 blockers की allergy है, hypersensitivity है तो यह medication को use ना करें, फिर severe life threatening reactions हो जाती है आपको, मतलब कि anaphylaxis reactions देखने को मिलती है कि अगर आप H2 blockers medications लेते हैं तो यह medication को ले ना avoid करें, और तिसरी pregnancy के अंदर हम बात करें तो यह category B के अंदर आती है so safe है pregnancy के दोरान लेना but condition यह कि अगर आप यह medications ले के बाद आपको constipation जैसा feel होता है या फिर diarrhea जैसा feel होता है, तो pregnancy में उसको लेना जो है वो तुरंत बंद कर दिनी चाहिए और उसके option में आप दूसरे medications या फिर antacid syrup वगेरा जो है वो ले सकते है अगर आपको pregnancy के दोरान जो है वो acidity वगेरा feel होती है तो खास यह दियान रखना है कि अगर आप pregnancy में लेते हो तो वो देखे कि कोई आपको side effect ना हो रही हो कि जिससे कोई problem हो तो proper आपके gynecologist को एक बार consult करके ही pregnancy में यह medication को लिनी चाहिए तो medicine course को access करें farmer rocks के अब उपर जाने medicines के basic use के बारे में उनके dose side effect, warning, contraindications वगेरा एक साल तक affordable price में तो दवाईय की जान करें आपको पूरी मिलेगी वो भी सरलबासा में तो access करें यह lectures के PDF, APTs वो भी affordable price में download करके farmer rocks application तो lecture notes के लिए download करें farmer rocks app, whatsapp कर सकते है 901631 2020 नमबर पे access कर सकते study material test series and video lectures farmer rocks के अब उपर तो android user android app डाउनलोड करें iphone user app store से link आपको description box के अंदर मिल जाएगी, so good luck and all the best